ग्रूप थियोरी को कंट्निव पहाते हुए है आज हम आपके बीच में लेक्षा रहे हैं सेंटर और इसको हम लोग दा सेंटर और बूसकते हैं और सेंटर और पढ़ने के लिए इसके पहले पर चुक्त के बारे में तो कुछ ऐसे अलमेर जो सेल्फ कॉंजुगेट हो उसी को तो लोग दो सेंटर और गुरूप बोलते हैं कैसे बोलते हैं देखिए आज पूरा एक लाशिस करते हैं बिस एक्जामपल लेक्टर 47 दाह्त एक गृूप पढ़ने से पहले पढ़नाओ की सिड्फ का उदिःस क्या होता है तो इस से खंक के लिएयं self conjugate of किसका ये बिलॉंग टूजी है ये ही क्या लागा क्या इफ ये इज दा वर्ली मेंबर ऑफ दा क्लास सी ये जो पिछले क्लास में है ना क्लास सी ये के बारे बताया गया था उख खो सब्सक्राइब सैंब्सक्राइब फैर इस दो चाहिए फोंगोजिए लागा इस इंच रिल्ल्ट के बारे में तो तो क्या था उसमें देखेदों के रिफलेक्सि बताया थे रिफलेक्सि का बताते यह जो है आपने आपके क्या हुआ सेर छुछ को का त्यार हो जागा सिए नहीं जो आपने आप क्या लाएगा हो सेफ कर लाएगा इसमें दो कोई पॉर्ट कंडिशन है कि दर ट्रांस्फोर्म आफ ए बाइवरी अलमेंट ओफ जी रिमैंस इकवर टू यह एक यहीं बराबर हो सेफ स्री बराबर केतना यह स्री बराबर केतना जो बी एन ऐसा होगा त्रांस्फोर करने के बाद तो उसे वक्रियेंट आता है अग बहुत जगह लिखा रहता है वुखमें वह क्या होता है इक सेल्फ कंडियट को इंप यह से पॉइंट लिखाने का एक बहुत और किताब अलगरा लिगता है तो कहीं इसका वृट को इस क्या यह बोला गया है अभी समझ गये अब दखते हैं कि यह सेंटर और गुरूप क्या है तो ऐसा कि यह जो आपने आपमे का होगा हो उसी को बुलेंगे और पॉइंट और टिना जू रहेगा यह प्वाइंट ऐसा रहेगा जिसका लेफ्ट और राइट करने के के बाग कोई आंतर नहीं पड़ता हो यानि इक्वल होता हो उसी के बोलेंगे सेंटर आपका कि दसेंटर कि आफ ए गुरूप कि दसेंटर आप गुरूप के मतलब हो गया कि दा है कि सेट होगा एक जेड़ कि अफ ऑफ और इस में क्या रहेगा बूरा के पूरा सेल्फ कज्यूगेट नहीं रहेगा और सेलफ को दीट को लीट अलेमेंट्स को मैं ए उन्दटूगेट अलेमेंट्स ओर फे गुरूप जी इच कॉर्ड दा सेंटर अफ अफ गुरूप जीप हो सकते हैं जेट जी से भी रिपरजेंट करते हैं हम लोग इसका कैसे रिपरजां करते हैं हम लोग इससे जेड बराबर एक कल्मनेट उठाय जाएगा जेड से ही वह क्या बिलॉंग टू जेड भी बिलॉंग टू जी such that xz क्या zx जो लिखिया आपना zx is equal to xz for all x belong to g इसी को बोलेंगे हम लोग इस set को क्या बोलेंगे center of group बोलेंगे इसे अभी पढ़े था मलोग self के लिए a बराबर क्या था कि एक्स इंभार्स एक्स था शेलफ का यहाँ अब माली जाके दोनों तरफ एक्स ए मल्टिपलाई क्या एक्स ए बराबर कितना जागा एक्स इंटू एक्स एक्स ए बराबर कितना त्यार हो गया क्या बन गया एक सेट त्यार होए भी क्या होगा सेंटर आप गुरूप का है तो कहने का मतलब है कि यहां पर यह गर्राइट रिया है है कोल मैं यह गुरूप का अपिर हो या उक्वाल हो गया कि इसको ऐसे भी हो लोग पठ्टे हैं कि बराबर ऐस छेट है दोवं तरप का दिया जाए, Z inverse, Z X, इसक्षर возможность क्या हो गया हूँ? Z inverse, X Z, दोने तरह J inverse ह thunderे, ब्राबर जेड इन्वर्स एक्स जेड यहां पर जो है एस क्या कर लाया है इस क्या कर लाया है पर सेल्फ कंजुगेट उसी तरह से हम लोग यहां पर अल्मेंट लिया गया है कि इस तरह बोलता सेव तो सेट जेड ऑफ और सेल्फ कंजुगेट अल्मेंट्स और फेग गुरूब जी का जो भी अल्मेंट लिया जाए वह प्याओ शेल्फ कंजुगेट हो उसी को बोले कि दा सेंटर आफ जी और इति इन्वर्स बाइब आए सेट क्या है कोई अल्मेंट उठा लिए जी का उसके लेफ साइट एक अल्मेंट रखा जाए तो क्या उससे इकवल हो जाए तो क्या बोलेंगे इसी को बोलेंगे सेंटर आफ गुरूब बोलेंगे एक सेट है अब शेंटर पुब जोड़ने की एक ही अल्मेंट कहों बहुत सब्सक्राइब कर दा शेंट जो होगा और सिल्प पंजूइट हो जाए वह भी अल्मेंट उठा जाए अहीं के साथ बी हो रहाए तो वाइक साथ उठाजा जाए जिससे उठाजा जाए यह तो कितना होना ची लिए एक्स बढ़ाबर एक्स एखई ऄल टूजिए अब उठाया जाए तक इतना होगा वि एक्स बढ़ाबर एक्स बी फॉर आरग स्बी एक्स भिलाउंग तुजिए इस तरह से कर लिए सर जितना उठाएंगे छे चैसाल पर साथ अपलाए होना चाएं तब ही हम लोग बोलते हैं यह सेंटर आफ गूरूप यहाद तो कोई डाउट नहीं है अब पूसे जांपर लेक्ट इसको किर्या करते हैं सेंटर रगूरूप का अब आने वाला यतनी गूरूप का कंडिशन पड़ेने हम लोग उस अब जगए अपलाई हो जागा प्रोपर्टिज पर एक्जांपल देखें जब कुछ एक्जांपल लेते हैं कि दा सेंटर आउप एनी गुरूप कॉंटेन अजिस्ट वान अलिमेंट काम से कम एक अलिमेंट ऐसा रहेगा है ना जूश्का सेंटर को सो करेगा जैसे माल ले जाए कि आइडेंटिटी अलमेंट को कैसे भी किया जाए कोई अलिमेंट के साथ वह सेंटर कलाए गया है कि हम लोग आइडेंटिटी अलमेंट के बारे पड़ चुके हैं कि इसके बारे पर्ष पुके कि जिस्से लिसा सीष्प आजे47 इस बेराबर की इससे जाकी तो आपने से क्या हुआ एक वाल ही दून होगा हैं। याना यानीक ही होगा जा निकि ही शी कुपत है। यहा जो सेंटर आप गरूप सेंटर ओण्सपानगों की मिशेंतर को बोलते हैं। दूश्ता न्वबो लेकिता है। कि इप जी कि इस ऐन आवेलियन गुरूप कि देन सो डेट जेड जी पहले भी पर चुके है ना नोम राजो गरेंगे साथ भी प्रोब्रता थी शेम्ट्रम था कि अगर बेलियन है तो जेड जी प्राव के तो क्यों होता है कि जो भी सेंटर लेते हैं हम लोग तो पूरा के पूरा क्या करता है कॉंटेंट करता है ना सब किसका जी कहीं होता है जी से उठाते हैं जी मिलेते हैं जी से उठाते हैं जी कहीं सेंटर निकालते हैं तो इसलिए क्या होता है जेड जी जो पूरा क्या हुआ होँआ कोंटेंड करेंगे किसको जी को हीं, चाहिए जेड जी, शाप सटो किसका जी कहीं, तो लेट हमनों माल लेते हैं कि कोई element x लिते हैं, अब बिलोंग तो जी है, उन्हें, तो चुकित, g is a valian है, जी क्या दिया हुआ है, a valian के लिए कंडिशन में मालूम है, का होता है, x y बराबर y x, for all कितना होगा, y belong to g, एक element उठाए है, x, उस चाहत राइट सार मटपलाई करें, यह लेट सर करें, अब वह element क्या होना चाहिए, g क्या होना चाहिए, तो क्या बोलंगे, दोनों equal हो जाए, तो क्या बोलंगे, अगर rebellion है, अगर rebellion है, तब हम लोग क्या लक्स दे रहता है, z belong, x belong to g, या x क्या है, इस क्या है, center भी है, इसका, y के लिए, इसके क्या बोलंगे, यहाँ पर, x, y, बरावर y, x, एक content करेंगा, x belong to g के लिए, तो एक सिर्थ त्यार होगा, किसका यह, center का, या एक सिर्थ क्या होगा, z, g हो जागा है, condition किसका है, center of group का है, इसलिए, x belong to g, x belong to g, x belong to g कितना होगा z, g आगे, आप, abilion हैने के बाद, तो हम लोग का सकते हैं, कि g भी पूरा कर रहा, content कर रहा, किसका, z, g को, जिस तरह से, z, g, content कर रहा, kis को, z, g, content कर रहा, kis को, z, g, content कर रहा, kis को, z, g, बने, पूरा-पूरा subset है, जो element यह, यह, element आया, z, g के साथ, सब्सेटों के, content बोली, जो बोली, आप, टू हो गया, तो, from one and two से, वी गेट, देखा जा, one and two से क्या हुआ, कि, पहले पढ़ेता है, चेट फिरी में, कि अगर एक content करेगा, बी को, आयन, बी content करेगा, यह को, इसका मतलब होता है, कि दूनों आपसने बराबर है, दूनों आपसने का है, इक्वल है, इनि कितना हो गया है, कि, वी गेट, जेट, जी बराबर हो जागा, जी के बराबर हो जागा है, एक ग्रूप करना था, तो, कुछ की हम लोग नहीं, कि अब लेते हैं, बस, अब बोले जेट जी साब से, चाहे content करेगा राज जी को, क्योंकि, जो भी इक्वल होता है, इसलिए, अब लेक्वल हो जागा, अगर जी यह बराबर हो जागा, अब कुछ परपर्टी देख लिए, परपर्टी जो किसका है, center of group, उसका equation होगा, भी स्यार कर सकते हैं, लोग, जी से पहला है, इसे चेंटर जी, center of group G, group G, जी से लिखिये, जी से लिखिये, इस नॉर्मल, नॉर्मल साब गुरूप, अब इस साब गुरूप, नॉर्मल साब गुरूप बहुत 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 परूप कर चुके, इसलिए, आप लोग के बने हिर से जगाए, कि साब गुरूप के condition क्या होता है, इसे माल लेते हैं, कि स्विल्फ कियागा, तो दो को सब्कोर्श करना परेगा, कि Z ने बिलॉंग करेगा, इसे माल लेते हैं, कि दो अलमेंट लेते हैं, Z1 और Z2 आज दोनों को दोनों बिलॉंग करेगा किस में? इसका मत्तब है कि जेड़ बान इंटू जेड़ टू का इंवार्स क्या होना सिए बिलॉंग टू जेट क्या समयेंगे यह सब गुरूप है का समयेंगे सब गुरूप सेम टू पर तूके हैं लुम लाजर के साथ भी उसी वह लग कर दीजेगा अब पर से टू से में हैं अब डिखा देंगे इंटू जेड़ टू का इनवार्स क्या हो रहा है बिलॉंग टू जेड़ हो रहा है इसलिए जेड़ क्या के लाएगा इस सबिल क्बाड़नें लेट फिलोंगे टोवपकर अलों पर इसमाल सबस्ट खाल यह म сказала यह मन्हाता है यौज उसने ला मि Ouais पक्रेवियर ल्ग मैंद्य की आतीन करीषित कि टातना हुए यह दो क्यों मिस्क करेंते नहीं सेंटन पत São क्या लिए प्रेट रिलाउंग टू जेट प्रेट्ट हो जह खिश्ट युड़ा इंटू इट टू बनेगा जो जेटा यह क्या को रहा है ज़स्ट एट करके लोग जो यह है इस नॉर्मल कि सब्रूप होगा हम इसी तरह से पर पार्टिस को यूच करके शंग कर लिजेगा नॉर्ब दिखा दिएगा इतना और यह नॉर्मल दिखा दिएगा तो क्या बने गया नॉर्मल सब्रूप बने जगा करते हैं जो बोलने बोले उसका डिपनेशन होता है इसे दूसरा नंबर है दूसरा नंबर पॉपर्टिज है जो कहता है ए बिलॉंग टू जी इफ एन वन लीफ पढ़ा था केतना एन ए बराबर जी एचा था आई जी इज फिनाइट जी क्या हो फिनाइट हो ज़िए फिनाइट है और ए बिलॉंग टू जेड है जार इफ फैन वन लीफ झाण ऑडर अफ नुमोलाईजर में जो हूगा जो बहुंत कि एलमिंट लिया गया है नुमलाईजर के साथ इस सेंट्र के साथ था अबसे आटुए ऐक सांग के बराबर होता है कि अवाडर आप नमोलाइजर एक काम से कम एक आया एंटी क्या करता है काम से कम एक सो करता है जो पहले पढ़े विद्ध एक अलिमेंट कम से कम ऐसा होगा जो सेंटर में बिलोंग करें आप तीसरा नंबर है if G is a finite group and Z be the center, center of G, then the class equation class equation पहले भी लिख्वा चुक्य है, class equation of G as कितना order of G ब्राबर, order of G ब्राबर कितना order of Z plus summation of A not belong to Z order of G, but order of normalizer A अब फिर इसमे क्या है? पहले जो हम लोग पढ़े थे वह क्या था? कि order of G जो था, order of G जो था, वो क्या था? पूरा मिला कित था आपका कितना? जी ब्राबर था, इसे summation था, कितना था? order of C था, order of C था, ये बिलॉंग टू था, अब फिर इसमे क्या है? स्मेशन आफ ए बिलॉंग टू जी इसके मन क्या था, order of G बटे, order of normalizer A जैसी इस्ता करेंगे तो एक आइंटी सो करेंगा है ना, तो हम लोग order जो है, ये इतना तो लेंगे ही, कितना order of Z की ब्राबर रगए कि order of Z बताया थे कम से कम एक list element जो वो देगा ही देगा, को भी group में है, यहाँ एक दोदर दिया, एक जब दे दिया, order of Z, तो दोवारा मे पर खक्ती का कब से कर देगे कि, कि सोब गर को सब करता है, इसलिए पूरा order of Z निक आलने के लिए करेंगे आगे चलके बहुत सब्सक्राइब करना पड़ेगा कुछ एडवांस पढ़ेंगे जो अभिस्ति त्यूरम पड़ेंगे जो अभिस्ति त्यूरम पड़ेंगे प्यूरम होता है तो जो अपलाई होता है क्या करते हैं प्यूरम बनाएंगे उसके उपर नेश्ट क्लास आने वाला क्लास में आपको यह सब्सक्राइब का इस होते रहेगा है इसलिए हम पड़ें लिखवा दिए ताकि कंफुजन नहीं यह क्या क्लास एक्विशन था सब्सक अब यहां के बाद हम लोग का करेंगे कुस कोश्चन बताया जाए इस पर है नेश्ट क्लास में मिलेंगे इससे कुस अब्जेक्ट की कोश्चन को ले करके